आप भोजन के बिना कुछ दिन रह सकते हैं, लेकिन प्यास लगी हो तो पानी के बिना नहीं रह सकते। लेकिन pani peene ka sahi tarika क्या है, इसे बहुत ही कम लोग जानते हैं। और वैसे भी जब से Ayurveda के बारे में, Ayurveda के ज्ञान के बारे में जानकारी कम होती जा रही है, यानी लोगों को इसके बारे में नॉलेज कम है, तब से वे पानी के महान गुणों को नहीं जान पा रहे हैं। और दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके का पानी आपको पीना चाहिए, कौन सा ऐसा तरीका है जिससे पानी आपके लिए फ़ायदेमंद हो, क्योंकि अगर आप गलत तरीके से पानी पीते हैं तो जो पानी अमृत है वो जहर का काम भी कर सकता है। तो इसका सही तरीका क्या है और सही समय क्या है, क्या हमें आरओ का पानी पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं एक दिन में एक स्वस्थ इंसान के लिए कितना पानी पीना ज़रूरी है। तो यहाँ पर बेशक सभी डॉक्टर, सभी हेल्थ एक्सपर्ट और Ayurveda भी एक मत है कि कम से कम दिन में छः से सात गिलास पानी पीना चाहिए। और ये इस पर भी निर्भर करता है कि आपकी उम्र कितनी है, आप कैसे वातावरण में रहते हैं, मौसम कैसा है, कितनी आप फिजिकल एक्टिविटी करते हैं। लेकिन कम से कम पाँच से छः गिलास पानी पीना तो हर मौसम में, चाहे सर्दी हो या फिर गर्मी हो, आवश्यक है। और Ayurveda में पानी पीने का जो सही तरीका बताया गया है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। और समय भी आपको बताया गया है कि किस समय आपको पानी पीना चाहिए। जैसे कि आप खाना खाने के आधा घंटे पहले पानी पी सकते हैं, लेकिन खाना खाने के तुरंत बाद पानी कभी नहीं पीना चाहिए। इसके अलावा आप कहीं पर भी हैं, चाहे आप घर पर हैं या बाहर हैं, खड़े होकर तो पानी कभी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि जहाँ पर पानी अमृत का काम करता है वहीं खड़े होकर ये आपके लिए पॉइजन का काम करता है। क्योंकि खड़े होकर पानी पीने से हड्डियों का जोड़ में बीमारी हो जाती है, जिसे आर्थराइटिस कहा जाता है। पहली बात। दूसरी बात, एक गिलास पानी जो आप पीते हैं तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि एक ही घूंट में सारा पानी पी जाते हैं, तो ये सबसे गलत तरीका है। पानी को हमेशा कहा जाता है Ayurveda में चबाकर खाना चाहिए, यानी एक एक घूंट आपको पानी पीना चाहिए सिप कर करके। इसका कारण ये है कि एक बार में ज़्यादा पानी पीने से शरीर उसे अवशोषित नहीं कर पाता और ज़्यादातर पानी बिना उपयोग के, यानी बिना शरीर के सफाई करे हुए या जो आवश्यकता है उनकी पूर्ति किए बिना शरीर से बाहर निकल जाता है।
और आपका पेट बेशक भर जाए लेकिन आपके शरीर की आवश्यकता पूर्ति नहीं हो पाती है। तो दो पॉइंट निकलकर सामने आते हैं, पानी हमेशा बैठकर पिएं, घूंट घूंट पिएं। इसके अलावा पानी ठंडा पीना चाहिए या गर्म पीना चाहिए। तो दोस्तों, गर्मी के मौसम में आप सादा पानी ही पिएं हमेशा, लेकिन आप सर्दियों के मौसम में गुनगुना पानी पी सकते हैं। लेकिन गर्मियों में भी आप फ्रिज का पानी या फिर बहुत ज़्यादा ठंडा पानी ना पिएं, जो आपके लिए निश्चित रूप से घातक है। इसके अलावा बात आती है, आजकल सभी लोग आरओ का वाटर प्रयोग करते हैं, तो आपको कभी भी आरओ का पानी डायरेक्ट नहीं पीना चाहिए। आप एक मिट्टी का घड़ा लें, उसमें भरकर रखें और दो या तीन घंटे बाद उस पानी को आप उपयोग कर सकते हैं। इसका एक महत्वपूर्ण कारण है, क्योंकि आरओ में फिल्टर होने के बाद हानिकारक तत्वों के साथ-साथ जो स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद एलिमेंट हैं वो भी शून्य हो जाते हैं। तो अगर आप उसे मिट्टी के घड़े में रखते हैं तो मृदा के अंदर जो प्राकृतिक रूप से एलिमेंट होते हैं दोबारा आपके पानी में आ जाते हैं, यानी फ़ायदेमंद गुण आ जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं वो पानी आपके लिए अमृत का काम करेगा। तो ये है पानी पीने के सही तरीके, सही समय के बारे में पूरा आयुर्वेदिक ज्ञान, जिसे प्राचीन काल से भारतीय संस्कृति में सभी लोग जानते थे, आज आपके साथ शेयर किया है। तो आप इसका फ़ायदा उठाएं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी ग्रुप में शेयर करें, ताकि जो पानी शरीर के लिए अमृतकारी है मानव जीवन में, वो उसके लिए नुकसानदायक ना बने। उम्मीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। तो इसी तरह नई-नई जानकारियों के लिए चैनल को शेयर, सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो आपको टाइम से मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों।